कैसे हैं सभी लोग? Unacademy लाइव mppsc classes में मैं अरविंद सिंह आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। 8 बज चुके हैं। ये हमारा नया कोर्स है mppsc 2020 के लिए और 2020 को ध्यान में रखकर ये कोर्स डिजाइन किया गया है। मैं आपको पेपर फर्स्ट का पार्ट बी ज्योग्राफी मेंस के लिए पूरी तरह से कंप्लीट करवाऊंगा और संभवतः इसके लिए मैं PDF notes भी अवेलेबल कराऊंगा। आज का जो मेरा पहला क्लास है ये ज्योग्राफी का सिलेबस कैसे इसको समझा जाए, क्या इसके डायमेंशंस हैं, उसको लेकर होगा। क्योंकि मेरा पर्सनली ये मानना है कि जिन छात्रों का सिलेबस पर अच्छा पकड़ होता है, गहराई से समझा हुआ होता है, उनका 50% सिलेक्शन तो वैसे ही हो जाता है और जो शेष रह जाता है वो अच्छा मार्गदर्शन, अच्छा कंटेंट अगर मिल जाए तो संभवतः पहले ही अटेम्प्ट में सिलेक्शन लिया जा सकता है। जो आपको पहला पेपर मिलेगा मेंस का वो 300 नंबर का होगा, जिसमें से 150 नंबर फर्स्ट पार्ट हिस्ट्री होगा और 150 नंबर सेकंड पार्ट ज्योग्राफी होगा। 2020 में ज्योग्राफी को 5 यूनिट में तोड़ा गया है, जिसमें से पहली यूनिट विश्व का भूगोल, दूसरा यूनिट भारत का भूगोल, तीसरा यूनिट मध्य प्रदेश का भूगोल, चौथा यूनिट जल एवं आपदा प्रबंधन और पांचवा यूनिट भूगोल की आधुनिक तकनीक। हर एक यूनिट का 30 नंबर निर्धारित है, तो 5 यूनिट का 150 नंबर हो जाएगा। छात्रों के लिए अच्छा है ये। पर इस यूनिट में से, प्रत्येक यूनिट में से 30 में से अधिकतम नंबर कैसे लाए जाएं, इसके लिए मार्गदर्शन और अच्छा कंटेंट होना बहुत आवश्यक है और सिलेबस की समझ होना बहुत आवश्यक है। थोड़ा सा इसको आप और ऐसे समझिएगा कि अगर हम लोग यूनिट 1 की बात करें तो इससे क्वेश्चन कैसे आएंगे उसको थोड़ा देखने की जरूरत है। 2020 में 3 प्रकृति के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पहला 3 मार्कर्स, दूसरा 5 मार्कर्स और तीसरा 11 मार्कर्स। जो 3 मार्कर्स होगा इसकी शब्द सीमा 10, और उन्होंने लिखा हुआ है अपने प्रोस्पेक्टस में कि आदर्श शब्द सीमा 10 होनी चाहिए और ऑब्लिक में एक पंक्ति। आदर्श शब्द का मतलब है आगे पीछे हो सकता है। 1.5 लाइन तक अगर आप इसका कंटेंट बैठा पाते हैं तो भी वो एक्सेप्ट किया जाएगा या किया जा सकता है। 5 नंबर जो है इसके लिए आपको 50 शब्द लिखकर आना है या 5 से 6 लाइन आपको लिख के आनी है। तो जो 11 नंबर का है इसके लिए शब्द सीमा उन्होंने बताई है 200 शब्दों की। 3 प्रकृति के प्रश्न आएंगे। अब हर एक यूनिट से कैसे प्रश्न बनेंगे ध्यान सुनो। सभी यूनिट से 30 नंबर आने हैं तो 3 आएंगे 3 मार्कर्स हर एक यूनिट से, 2 आएंगे 5 मार्कर्स और एक आएगा आपका 11 मार्कर्स, एक आएगा आपका 11 मार्कर्स।
तो इस हिसाब से ये हो गए आपके 9 number plus 10 number plus 11 number, total हो गया आपका 30 नंबर। अब डायमेंशन को थोड़ा खोलने की जरूरत है यहाँ पर कि सर विश्व के भूगोल में कितना दिन हमें पढ़ना चाहिए और क्या क्या पढ़ना चाहिए। तो उनका पहला टॉपिक है आपका प्रमुख भौतिक लक्षण विश्व के भूगोल में। इसका मतलब वो कहना चाह रहे हैं कि विश्व के जितने भी पर्वत हैं, पठार हैं, मैदान हैं, नदियां हैं, झीलें हैं और हिमनद हैं, इनके बारे में आप बहुत अच्छे से पढ़ के आइएगा। यानी ये आप कंप्लीट तब कर पाएंगे जब आपकी मैपिंग की क्लास बहुत अच्छी हो। मैपिंग की क्लास 14 से 15 दिन तक मैं आपको करवाऊंगा, जिसमें दुनिया के सभी भौतिक लक्षण जो भी टोपोग्राफिक फीचर्स होंगे वो मैं आपको कंप्लीट करवाऊंगा। इसमें क्वेश्चन कैसे बन सकता है, जैसे मान लो 3 मार्कर्स है तो पहले पॉइंट से क्या क्वेश्चन बन सकता है, वो ऐसे लिख देगा कि कोई 3 अंतरा पर्वतीय पठार लिखिए, तो आपको 3 अंतरा पर्वतीय पठार लिखकर आना है। अब पता ही नहीं है अंतरा पर्वतीय पठार होता क्या है। वो किसी भी नदी का मुहाना पूछ सकता है, किसी भी नदी पर बने हुए बांध के बारे में पूछ सकता है। वो ये पूछ सकता है कि जो मोहनपुरा बांध है वो कहाँ है, पूछ सकता है अल्लाह बांध कहाँ है, पूछ सकता है ओकोसोम्बो डैम कहाँ है। तो इसके लिए हमें तैयार करना है विश्व के भूगोल का पहला जो पॉइंट है बहुत प्रमुख भौतिक लक्षण। इसमें मैं आपको कराऊंगा पर्वत, पठार, नदी, झील, हिमनद इत्यादि के बारे में, ये डायमेंशन इसमें होगा, इसका एक क्लास लेंगे। फिर दूसरा पॉइंट है प्रमुख भौतिक घटनाएं। इसमें आपको पढ़ना है ज्वालामुखी क्या होता है, कैसे जन्म लेता है, क्या इसके सकारात्मक प्रभाव है, क्या इसके नकारात्मक प्रभाव है, विश्व में इसका वितरण बताइए, सर्वाधिक कौन प्रभावित है, सबसे कम कहाँ प्रभावित है, विश्व के संदर्भ में आपको पढ़ के आना है। ऐसे ही भूकंप के बारे में, ऐसे ही सुनामी के बारे में, ओलावृष्टि के बारे में, बादल फटने के बारे में, जो भी घटनाएं हैं उनके बारे में आपको विस्तृत जानकारी लेके आनी है। अगला है विश्व की जलवायु, ऋतुएं पढ़ के आना है इसमें, किस क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु है, सवाना क्या होती है, टुंड्रा क्या है, टैगा क्या है, चीन तुल्य जलवायु क्या है, लॉरेंशियल जलवायु क्या है, क्या कारण है विषुवत रेखा पर वर्ष भर वर्षा होती है, क्या कारण है कि भूमध्य सागर में गर्मियों के दिनों में वर्षा नहीं होती है। इन सब के डायमेंशन को हम खोलेंगे तो हमारे स्वाभाविक है कि हमारी पहली यूनिट से संबंधित 30 नंबर में हम मैक्सिमम आउटपुट निकाल सकते हैं। तो ये जो हमारा विश्व का यूनिट विश्व भूगोल है, ये हमारा यूनिट फर्स्ट है और इसमें लगभग 30 में से मैक्सिमम नंबर आ सकते हैं अगर हम लोगों ने अच्छे से डायमेंशन क्लियर करी है तो।
अब मान लो ये 30 नंबर आपने अच्छे से पढ़ लिया है, इसके लिए एक स्ट्रेटेजी बनाई हम लोगों ने, यूनिट 1 कंप्लीट कर लिया, अब इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं पढ़ना है। स्मार्ट वर्क का अच्छा फायदा यह है कि आप ज़्यादा विकल्पों की तलाश ना करें। आप जहां भी पढ़ रहे हो, जिससे भी पढ़ रहे हो या जिस भी सोर्स का आप यूज़ कर रहे हो, मैं तो आपको यही सलाह दूंगा कि आप उसी सोर्स को ऑथेंटिक होना चाहिए, कई बार पढ़ डालें। नई किताबों को या नए टीचरों से मेलजोल बनाने से आपका सिलेबस जल्दी से ख़त्म हो जाए या आपको नॉलेज हो जाए ज़रूरी नहीं है। आप किसी एक सोर्स को पकड़े रहें और तब तक पकड़े रहें जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए। पर शर्त यह है वो सोर्स ऑथेंटिक होना चाहिए, जानकारी उसके द्वारा जो प्रदान की जाती है वो उतनी ऑथेंटिक होनी चाहिए कि एग्जाम हॉल में लिखा हुआ उत्तर एग्जामिनर के द्वारा गलत ना किया जा सके। भारत का भूगोल, इसमें हम क्या पढ़ेंगे? पॉइंट फिर प्रमुख भौतिक स्वरूप, मतलब हिमालय क्या है, मैदान क्या है, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, दक्षिण भारत की पठारियां। यही आ जाए 3 नंबर में कि मेघालय का पठार हिस्सा है किसका, हिमालय का कि प्रायद्वीप के पठार का। पूछ ले छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी बताइए, 3 नंबर में पूछ सकता है ना। तो आपको मैदान, भारत के तटीय मैदान, द्वीप, द्वीप समूह, पर्वत, पठार, झील, नदियां, हिमनद, जैसे मिलाम ग्लेशियर कहाँ पर है, किस राज्य में है, किस हिमालय की श्रेणी में है, इस प्रकार से आपसे 3 नंबर में प्रश्न पूछ सकते हैं। तो जैसे विश्व के हमने पर्वत पठार पढ़े थे, ऐसे हम भारत में भी पर्वत पठार पढ़ेंगे और इसका भी एक अच्छे से हम लोग डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छे से कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्लास होगा इसमें। अच्छी बात यह है। भारत की जलवायु, तो भारतीय जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। भारत में अन्य प्रकार की जलवायु क्यों नहीं पाई जाती? भारत पर एल नीनो ला नीनो का क्या प्रभाव होता है? Positive Indian dipole, negative Indian dipole क्या है? क्या है दोहरा विषुवतीय गर्त किसे कहते हैं? लौटता मानसून और पश्चिमी विक्षोभ में क्या अंतर है? क्या होता है पछुआ ITCZ का विस्थापन? क्या पूर्वी जेट स्ट्रीम की ताल पर ITCZ थिरक रही है? इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं। मानसून से रिलेटेड क्लास होगा, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड ये भी क्लास होगा और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आएंगे 3 नंबर में पूछ सकते हैं। अक्टूबर हीट क्या है? तो मानसून के बारे में ही कुल मिला के हमें इसमें पढ़ना है भारत के भूगोल में। फिर है प्राकृतिक संसाधन, इसमें आपको क्या पढ़ना है? प्राकृतिक संसाधन में तो जल भी आता है, प्राकृतिक संसाधन में तो वन संपदा भी आती है, खनिज भी आता है। इन सबको डिटेल में पढ़ना है। जैसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश में कोयला उत्पादन की स्थिति बताइए, तो आपको ये सब चीजें पढ़कर जानी है, डायमेंशन को खोल के जाना है आपको। जनसंख्या के बारे में क्वेश्चन, क्या मध्य प्रदेश जनसंख्या में लिंगानुपात, साक्षरता, मातृ मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर, या थोड़ा डायमेंशन फैला के देखें, क्या मध्य प्रदेश जनांकीय लाभांश की स्थिति में है? क्या मध्य प्रदेश में डेमोग्राफिक डिविडेंड या डिपेंडेंसी रेशियो कोई कॉन्सेप्ट बन रहा है? क्या कारण है कि बालाघाट में लिंगानुपात ज़्यादा जबकि भिंड मुरैना में लिंगानुपात कम है? ये सब कॉन्सेप्ट हम बात करेंगे जब हम जनसंख्या के कॉन्सेप्ट पर आएंगे। माल्थस का थ्योरी भी इसमें हम एक्सप्लेन करेंगे। कुल मिला के ये बहुत अच्छा टॉपिक है, समझने वाला टॉपिक है, कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है, और इससे तो क्वेश्चन अगर आता है तो ये मानिए सोने पर सुहागा हो जाएगा। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग क्या होता है? खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग को आप ऐसे समझिए कि किसी भी वस्तु का रूप बदल दो या उसकी अवधि बढ़ा दो, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में माना जाएगा। माने दूध से पनीर बनाना खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, दूध को फ्रिज में रख दो उसकी अवधि बढ़ जाए, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग। अब मम्मी ने दूध को फ्रिज में रख दिया तो खाद्य प्रसंस्करण है, उद्योग नहीं है, क्योंकि उसमें मूल्य भी ऐड होना चाहिए। ऐसे कॉन्सेप्ट हम खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में समझेंगे। क्वेश्चन के डायमेंशन देखेंगे, क्या मध्य प्रदेश में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग की संभावनाएं क्या है, चुनौतियां क्या है, क्यों नहीं पनप पा रहा है, आपूर्ति पक्ष क्या है मध्य प्रदेश में, मांग पक्ष क्या है इसका। तो इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को हम खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में समझेंगे। इसमें सभी यूनिट के अंदर सब टॉपिक दिए गए हैं, बोर्ड छोटा है तो मैं पूरा नहीं लिख पाया हूँ, आप उन कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास करें। मध्य प्रदेश के भूगोल में इसमें लिखा है पहला पॉइंट की भू आकार की पढ़ के आइए, जियोमॉर्फिक पढ़ के आइए, मतलब मालवा का पठार, नर्मदा सोन घाटी, रीवा का कगार, कौनतेल का पठार, दमोह का पठार, सागर का पठार, शिवपुरी का पठार, कंचरदा का पठार, किंजीवारा का पठार। ये छोटे छोटे यूनिट्स जो हैं वो क्लियर कह रहे हैं। सोच कर देखिए, अगर 3 नंबर में लमेटा श्रेणी तो कहां से लिख के आएंगे, कहां से आप लिख के आएंगे? रतलाम में होने वाली अंगूर की खेती में खिंचीवारा और सोंदवारी पठार का क्या महत्व है, कैसे आप लिख के आओगे? तो mppsc में मध्य प्रदेश इस बार बहुत अच्छे से पूछने की बात की है। तो मैं ये मानता हूं कॉन्सेप्ट के साथ साथ आपका फैक्ट भी अच्छा होना चाहिए mppsc के लिए। तो फैक्ट की भी साथ साथ में हम लोग बात करेंगे। प्राकृतिक वनस्पति और जलवायु, तो क्या मध्य प्रदेश में जो वनों की स्थिति है उसके बारे में हमें पढ़ना चाहिए? बिल्कुल पढ़ना चाहिए। मध्य प्रदेश की जलवायु कैसी है, क्यों सिंगरौली बालाघाट में वर्षा अधिक होती है जबकि अलीराज झाबुआ भिंड मुरैना ग्वालियर में वर्षा कम होती है?
ऐसा क्या कारण है? ये जलवायु के क्षेत्र में हम पढ़ेंगे, ये कुछ ना कुछ तो इसका कारण रहा होगा। जो लू चलती है वो उत्तर मध्य प्रदेश यानी भिंड, मुरैना, शिवपुरी में अधिक चलती है, जबकि उसका प्रभाव छिंदवाड़ा, बालाघाट इत्यादि क्षेत्रों में कम होता है। ऐसा क्यों? अपेक्षाकृत मध्य प्रदेश के संदर्भ में। तो ये कॉन्सेप्ट हम कहाँ में दिखाई देगा? प्राकृतिक मृदा के बारे में। अब मृदा तो मध्य प्रदेश में जो बच्चे पढ़ते हैं वो यहाँ काली है, यहाँ हल्की काली या छिछली काली है। मुझे लग रहा है कि इससे ऊपर आकर हमको सोचना चाहिए मृदा का संगठन क्या है, मृदा की संरचना क्या है, क्यों मृदा जलोढ़ होती है। तो बहुत बारीक से कॉन्सेप्ट होते हैं। जैसे मैं आपसे बोल दूं कि जहां नदी होगी वहां जलोढ़ मृदा होगी, जहां पुरानी चट्टान होगी वहां लाल मृदा होगी, जहां ऊंचाई के साथ पुरानी चट्टान होगी वहां पे भी लाल मृदा होगी, जहां ज्यादा वर्षा हो रही होगी, तापमान ज्यादा होगा, वहां लेटराइट मृदा होगी। कॉन्सेप्ट के साथ चलेंगे तो मध्य प्रदेश का क्षेत्र बहुत छोटा सा है, मृदाओं का डिवीजन उनकी विशेषताओं के साथ आप बहुत अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो। हमारा प्लस पॉइंट रहेगा अगर मृदाओं के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं तो। खनिज एवं ऊर्जा संसाधन, मध्य प्रदेश में पवन ऊर्जा, ताप ऊर्जा, जल ऊर्जा, किसी भी प्रकार की सौर ऊर्जा, इन सब का उत्पादन क्या है, इसकी स्थिति क्या है, हम किसको निर्यात कर रहे हैं, हमारा खपत का एरिया क्या है, सर्वाधिक ऊर्जा का हम कहाँ पर यूज करते हैं, उद्योगों में करते हैं, कृषि में करते हैं, घरेलू उपयोग के लिए करते हैं, शहरों में करते हैं, शहरों में बढ़ती मांग का क्या प्रभाव, इन सब डायमेंशनों पे हम बात करेंगे। प्लस खनिज, मध्य प्रदेश में किस प्रकार के खनिज हैं, क्वेश्चन को अगर एलिबरेट करेंगे तो किस प्रकार का कोयला पाया जा रहा है, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी तांबे की खान कहाँ है, मैग्नीज की खान कहाँ है, गेरू कहाँ पाया जाता है, एस्बेस्टस कहाँ होता है, इस प्रकार का जो फैक्चुअल क्लास होगी इसमें विद कॉन्सेप्ट्स हम बात करेंगे अच्छे से। प्रमुख उद्योगों में यह है कि कृषि आधारित उद्योग या वन आधारित उद्योग, किस प्रकार के उद्योग मध्य प्रदेश में ज़्यादा पनप रहे हैं, किन उद्योगों की प्रकृति उभरने की ज़्यादा आ रही है, इन कॉन्सेप्टों पर भी थोड़ा सा हमें ध्यान देना पड़ेगा। राज्य की जनजातियां, हर बार इनसे प्रश्न पूछा जाता है कौन सी जनजातियां आपदाग्रस्त हैं, उनके उपभोग की प्रवृत्ति कैसे बदल रही है, क्या ग्लोबलाइजेशन ने इन जनजातियों पर कोई प्रभाव डाला है, ये जनजातियां और ज़्यादा इंडेंजर्ड कैटेगरी में जा रही हैं, इसके पीछे क्या ग्लोबलाइजेशन का थोड़ा सा प्रभाव माना जा सकता है, कहा जा सकता है। इन डायमेंशन के साथ जब हम आपदाग्रस्त मध्य प्रदेश की जनजातियां पढ़ेंगे तो हमसे बहुत अच्छे से क्वेश्चन हैंडल हो जाएंगे। आप यकीन मानिए मध्य प्रदेश पीएससी ज्योग्राफी इतना सरल है कि अगर आपने कॉन्सेप्ट को पकड़ लिया तो आपके बहुत अच्छे नंबर इसमें आ सकते हैं। सबसे अच्छा सब्जेक्ट है नंबर खींचने के लिए ये मध्य प्रदेश पीएससी में <clears throat> geography. ये मुझे यूनिट 4 ऐसा लगता है कि आपको बोनस दे दिया गया है, मेरे को पर्सनली ऐसा लगता है। इस टॉपिक में 30 में से 27 से 28 नंबर लाए जा सकते हैं, इतना अच्छा टॉपिक है ये।
जिसमें पेयजल की समस्या क्या है, आपूर्ति का क्या अनुसरण कर रहे हैं हम लोग, क्या प्रबंधन हो रहा है पेयजल के लिए, भूजल संरक्षण के लिए, वाटर हार्वेस्टिंग के लिए, जलों में क्या उपभोग की प्रवृत्ति हो रही है, कहाँ कहाँ पर इनकी समस्याएं आ रही हैं, इन सब डायमेंशन के साथ जब हम बात करेंगे, इतना अच्छा ये यूनिट है आपको आगे ले जाने के लिए कि ये आपको प्लस पॉइंट में डाल देगा। जल प्रबंधन कैसे कर सकते हैं, दो प्रकार से है, परंपरागत जल प्रबंधन, आधुनिक जल प्रबंधन। परंपरागत का मतलब राजा महाराजाओं के समय में कैसे जल को रोका जाता था, जो लोग पहाड़ियों पर रह रहे हैं वो जल को कैसे रोकते होंगे, जो लोग जनजातीय क्षेत्र में रह रहे हैं वो जल को कैसे रोकते होंगे। अगर वो आपसे कोई पूछ देता है कि मुझे बताइए दोहट जल प्रबंधन प्रणाली क्या है, या किन्हीं तीन परंपरागत जल प्रबंधन प्रणालियों के नाम बताओ, 3 नंबर में से पूछ सकते हैं ना। हम इस पर बहुत विस्तार से डिस्कस करेंगे। भूजल संरक्षण और भूजल संग्रहण के बारे में बात करना है। इसको मैं वर्तमान से भी जोड़ूंगा कि सरकार ने इसके लिए क्या क्या प्रयास किए हैं, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों ने। प्राकृतिक एवं मानवीय निर्मित आपदाएं, आपदा क्या है, प्रकोप क्या है, अनुक्रिया क्या है, प्रतिक्रिया क्या है, जोखिम क्या है, रिस्क क्या है, इन सब कॉन्सेप्ट के आधार पर ये टॉपिक बहुत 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 अच्छे स्तर का नंबर दे सकता है। मैं फिर से कह रहा हूँ, ये चौथी यूनिट आपके लिए प्लस पॉइंट है, मतलब बहुत अच्छा स्कोर कर सकता है, मेरा ऐसा पर्सनली मानना है, क्योंकि इस टॉपिक में कोई जान नहीं है और समझने का अगर हमें समझ में आता है तो हम बहुत अच्छे से इसमें हैंडल कर सकते हैं। सामुदायिक योजना और आपदा प्रबंधन की क्लास में इसमें मैं ये कराऊंगा। सुदूर संवेदन जो सैटेलाइट सिस्टम है उसको यहाँ पर उन्होंने डाला है और इसका प्रयोग वर्तमान में किस प्रकार से हो रहा है, ज्योग्राफी के लिए आप कैसे यूजेबल होगे। कभी सोचा है कि केंद्र सरकार या राज्य सरकारों या वो संस्थान जो कृषि संबंधी रिसर्च कर रहे हैं उनके पास ये आंकड़े कहाँ से आते हैं कि किस क्षेत्र में बोया गया क्षेत्र किस फसल का है। सैटेलाइट रेडार से ही काम चलाते हैं, तो उससे संबंधित जो भी कॉन्सेप्ट होंगे वो हम इस पर डिस्कस करेंगे। साइंस से रिलेटेड इसमें कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा बेसिक बातें इस पर करेंगे हम लोग और इसके डायमेंशन पर पूरी तरह से काम करेंगे। ये हमारी मध्य प्रदेश पीएससी का मोटा मोटा सिलेबस है और इस सिलेबस के अनुसार हमको आगे बढ़ना है। कुछ छात्रों के प्रश्न होंगे कि सर कुछ जो प्रश्न पुछल्ले आते हैं उनको कैसे हम हैंडल करते हैं, सर कैसे समझाएंगे। आंसर राइटिंग सेशन का एक अलग से क्लास होगा जो आपको समझना होगा, उसमें आपके शब्दों को कैसे आपको समझना है और कैसे आंसर राइटिंग करनी है उस पर हम चर्चा करेंगे जब आपको कुछ थोड़ा बहुत समझ में आने लगेगा।
तो और उम्मीद करता हूँ इस कोरोना महामारी की घड़ी में आप सभी लोग सुरक्षित होंगे। आप अपना ख्याल रखें, अपने पड़ोसियों का, आसपास के लोगों का, हो सके तो गरीबों को खाना खिलाइए, मौका मिले तो बाहर सामाजिक सेवाएं कीजिए सुरक्षा के साथ, और जितना संभव हो सके आप घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। अगले वीडियो में बात करेंगे हम। जय हिंद।